नमस्कार आप देख रहे हैं पंजाब के स्टीव मैं हूं करनाल से केसी आ रहे हैं करनाल में किसानों के स्वागत में जीटी रोड पर बारी संक्या में किसान पहुंचे हैं और जाम की स्थिती बन गई आप देख रहे हैं कि बारी संक्या में जो किसान पहुंच रहे हैं करना के प्ट्रोल प्रदाव उनका स्वागत फूलों से किया जा रहा है और फूल विखेर कर उनके उपर स्वागत में उनकी बसों को निकाला जा रहा है और जाम की स्थिती बन गई आप देख रहे हैं कि किसान नारे बाजी करते दिल्ली सेसिंगु बाडर से करनाल पहुंचे हैं और अब जेटी रोड से वापिस करनाल से होते हुए पंजाब जा रहे हैं उनका स्वागत किया जा रहा है बारी संख्या में किसान के गाडियां यहां से निकलते हुए और फूलों से स्वागत लोग करते हुए यहां पर जो किसान है आप देख रहे हैं बारी संख्या में जुटे हैं संक्या में किसान आप वापसी कि पंजाब जाते वए और उनके स्वागत वह की किसान सड़कों पर हैं और सड़का संग कि मेंوج sait आगे की तरफ रवान कर रहे हैं पंजाब की तरफ भारी मातरा में जो किसान दिल्ली गह थे वह वापिस पंजाब जा रहे हैं करनाल में उन किसानों का स्वागत जोरदार किया जा रहा है और इसको देखते हुए एक जाम किस्तिती भी बनती जा रही है आप देख रहे हैं कि इतने किसान बारी संक्या में दिल्ली से पहुंच रहे हैं कि यहां से अब जाम किस्तिती पैदा हो गई है बारी मात्रा में जो किसान दिल्ली से आ रहे हैं उनका स्वागत किया है कि बारी मात्रा में किसान आ रहे हैं और किसानों का जो स्वागत फुलों से किया जा रहा है जाम लग चुका है यहां पर किसानों कि जादा गाडियां पहुंच रही हैं और उनको फुलों से स्वागत किया जा रहा है जो भी किसान सिंगु बार्डर से आ रहे हैं और उनको यहां पर कर्नाल से रवाण से रहा हैं और उनको यहां पर कर्नाल के पूल बरसा करके उनका स्वागत किया जा रहा रहा और किसान खुशी खुशी वापिस अपने पंजाब घर की तरफ जाते हुए अब पूर्ण रूप से जाम लग गया है जीटी रोड अब जाम हो चुकी है दूर-दूर तक जाम लग चुका है पुलिस को बुलाया गया है क्योंकि किसान यहां पर पहुँचे हैं और जाम जो लग गया उस को जाम को रोकने के लिए भारी मातरा में जो किसान यहां पर पहुँचे हैं और किसामनों दोरा सुबागत किस दृष्टी में पुलिस मौके पर पहुची है ट्रैफिक को देखते हुए पुलिस को बुलाया गया क्योंकि ट्रैफिक जाम हो चुका था इसलिए पुलिस मौके पर पहुची है और जाम की स्थीति कुसे निप्टने के लिए पुलिस अप किसानों को पिछे हटा रही है क्योंकि जादा किसान आने से यहाँ पर जाम की स्थीति बन गई थी जो किसानों का स्वागत करने के लिए यहाँ पर करनाल में किसान पहुंचे थे उन्होंने जाम लगा दिया, यहां पर जाम की स्थिति बन गई और सड़क पर किसान खड़े हो गए ते इसलिए पुलिस द्वारा यहां पर मदद ली गई और उनको वापिस किया जा रहा है जाम की स्थिति निम्टने के लिए बारी संख्या में आप देख रहे हैं किसान पहुंचे हैं और उनको यहां से रवान करने के लिए जो जमावडा लगा था पुलिस को बीच में आना पड़ा और फूलों से स्वागत करते हैं आप देख रहे हैं कि फूल बरसा करके किसानों के उपर फूल बरसाए जा रहे हैं उनको खाने पीने का समान भी दिया जा रहा है ताकि रास्ते में कोई दिक्कत नहों बड़ी सं ठाली आँ भरबार के जा रही है घ्र missya देखीए पंजाब वे वापिस जा रहे हैं जो बड़े दिनों से सालों से संभ्र पाइटर पर थे वहार आज वापसी खुशी मनाते हैं जा रहे हैं जिनका स्वागत किया जा रहा है फूल बरसा करके जाम की स्थीत ही जरूर बन गई है क्योंकि संक्या काफी संक्या में किसान यहां पहुंचे थे पुलिस इसको बुलाया गया पुलिस द्वारा जाम को अब याता-यात को सुचारू किया गया है परन्तु फिर भी जो याता-याता यहां पर रूका खड़ा है क्योंकि जो किसान है वो भारी मातरा में अब किसान करनाल पहुंचना शुरू हो गया है किसान जो दिल्ली से पहुंच रहे हैं डास करते हुए नाचते गाते हुए यहां पर पहुंच रहे हैं आप देख रहे हैं कि गाडियों पर चत्ते पहुंचे हैं और डास कर रहे हैं यहां पर बारी मातरा में अब बच्चे जो वो ट्रक्टर ट्रली के ओपर डांस करते जा रहे हैं करनाल से क्योंकि एक जीत जो बड़ी उन्होंने हासिल की है वो सरकार से क्रिशी कानून निनस्त्राके की है और आज यहां पर खुशी मना करके जा रहे हैं किसानों को स्वागत में आपर पूरा जमावडा लगा हुआ है और करनाल में किसानों का स्वागत किया जा रहा है किसान दिल्ली से जो आए हूँ दांस करते हैं यहां से